दोस्तों नमस्कार, मैं sandeep kumar COVID-19 facts behind the scene के दूसरे भाग में आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में कहा था, इस वीडियो में हम immune system के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आप ये समझ लें कि इस वीडियो के ज़रिए जो इम्पोर्टेंट मैसेज मैं आपको देने जा रहा हूँ वो आपके लिए इम्पोर्टेंट क्यों है। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से हम एक ऐसे माहौल में जी रहे हैं जैसा हमने कभी सपनों में भी नहीं सोचा था। ऐसा केवल कुछ हॉलीवुड की साइंस फिक्शन मूवीज़ में हम देखा करते थे। पिछले कुछ महीनों से नोवल कोरोना वायरस और covid-19 को लेकर हमें सतर्क करने के नाम पर इंफॉर्मेशंस की एक प्रकार से बम्बार्डिंग हुई है जो लगातार जारी है और आगे भी संभावना है कि ये बढ़ती ही जाएगी, इवन लॉकडाउन के ख़त्म होने के बाद भी। और इसकी वजह से जो भय का माहौल, एक सेंस ऑफ थ्रेट और इनसिक्योरिटी पैदा हुई है, इसका असर हम में से ज़्यादातर लोगों के जहन में काफ़ी लंबे समय तक रहने वाला है। मौजूदा हालात में इंफॉर्मेशन का कोई भी सोर्स अछूता नहीं है जो हमें इस वायरस के फेटेलिटी और लीथलनेस के बारे में ना बता रहा हो। टेलीविजन्स, न्यूज़पेपर्स, सोशल मीडिया हमें हर वक्त यही एहसास करा रहे हैं कि ये वायरस कितना खतरनाक है। दोस्तों, ज़्यादातर तीन बातें हैं जो हमें बताई जा रही हैं। हर दिन हमें ये बताया जा रहा है कि आज covid-19 के केसेस में इतने हज़ार की बढ़ोतरी हुई और इतने हज़ार लोग मारे गए, और अंत में हमारे पास इस महामारी से बचने का अब तक कोई इलाज नहीं है। पहली दोनों ही बातें फैक्ट हैं, लेकिन ये लास्ट फ्रेज कि हमारे पास अब तक इस महामारी से बचने का कोई इलाज नहीं है, ये सबसे डरावना है और निराश करने वाला है। It appears like a subliminal message. और मेरी समझ ये कहती है कि ये पूर्णतः सत्य नहीं है, बल्कि थोड़ी-थोड़ी भ्रामक है। कैसे, बताता हूँ। दोस्तों, दुनिया भर से covid-19 के केसेस में जो आंकड़े आ रहे हैं वो बताते हैं कि इस novel corona virus, which is also called as SARS CoV two, की mortality rate approximately two to three percent है। टू बी प्रिसाइज, अगर 100 लोग इस वायरस से संक्रमित हो रहे हैं तो उनमें से 2 या 3 लोगों की अनफॉर्चुनेट डेथ हो रही है। बाकी बचे 97% लोगों में अप्रॉक्सीमेटली 80% लोग एसिम्टोमेटिक हैं। इसका मतलब है 80% लोगों के कोरोना टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव हैं, लेकिन उनमें कोविड यानी disease के कोई लक्षण नहीं है। इसके अलावा अप्रॉक्सीमेटली 10% लोग ऐसे हैं जिनके केसेस में माइल्ड सिम्टम्स यानी हल्का बुखार, सर्दी, खांसी की शिकायत है, जैसा कि एक नॉर्मल फ्लू में होता है। और ऐसे लोग थोड़े ही दिनों में खुद ब खुद रिकवर हो जा रहे हैं। रेस्ट 10% लोगों में सार्स के लक्षण पाए जा रहे हैं। सार्स यानी सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम।
जैसे कि चेस्ट कंजेशन, सांस फूलना, हाई फीवर, निमोनिया एटसेट्रा, जिन्हें हॉस्पिटलाइजेशन और मेडिकल असिस्टेंस की ज़रूरत पड़ रही है। उनमें से भी बावजूद इसके, जैसा कि मेडिकल एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस covid-19 के लिए कोई स्पेसिफिक दवा या फुल्ली स्टैब्लिश्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल नहीं है। इस 10% सीवियर एक्यूट केसेस में भी एवरेज 7% लोग ठीक हो रहे हैं। So my point and question is, 10% severe acute respiratory disorder के पेशेंट्स को छोड़ दें तो भी rest of the 90% Covid positive cases में, जिसमें 80% एसिम्टोमेटिक और 10% माइल्ड सिम्टम्स वाले शामिल हैं, उनका इलाज या यूँ कहें उन्हें कौन हील कर रहा है? दोस्तों, इसका जवाब है उनकी रोग प्रतिरक्षा प्रणाली, immune system, जिसके बारे में न के बराबर चर्चा हो रही है। आइए अगले कुछ मिनटों में इस ग्रेट हीलर को जानने की कोशिश करते हैं। immune system हमारे ऑर्गन्स, टिश्यूज़ और मिलियंस ऑफ सेल्स का एक वास्ट सिक्योरिटी नेटवर्क जो हमें 3 लेयर सिक्योरिटी प्रदान करता है। पहला, इन्फेक्शंस। वातावरण में मौजूद करोड़ों pathogens like bacteria, viruses, parasites के संक्रमण से। दूसरा, अगर किसी प्रकार हम इनसे इन्फेक्ट हो जाएं तो उस संक्रमण को न्यूट्रलाइज कर उसे फैलने और हमें बीमार होने से। और तीसरा, अगर किसी कारणवश संक्रमण फैल जाए और हम बीमार हो गए तो उस disease से रिकवर होने में हमारी सहायता करता है। आप ऐसा समझें कि ये हमारे शरीर के भीतर मौजूद एक पूरी आर्मी है जो एक कॉम्प्लेक्स बट स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेशन से 24/7 फॉरेन इन्वेडर्स से हमारी रक्षा करती है। दोस्तों, हमारी इस आर्मी के मेन फाइटर्स हैं हमारे शरीर में मौजूद करोड़ों वाइट ब्लड सेल्स, जिन्हें ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, जो हमारे पूरे शरीर में वेंस, आर्टरीज, ब्लड वेसल्स और लिम्फेटिक वेसल्स के जरिए सर्कुलेट करते हैं और इनका काम फॉरेन इन्वेडर्स को ढूंढना और मारना है। दोस्तों, ल्यूकोसाइट्स कई अलग-अलग सेल्स का एक समूह है जिसमें कुछ डिफेंडर्स, अटैकर्स, कोऑर्डिनेटर्स और एलिमिनेटर्स होते हैं। इन ल्यूकोसाइट्स को मेनली दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। पहला फैगोसाइट्स और दूसरा लिम्फोसाइट्स। फैगोसाइट्स में भी कई डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स होते हैं। इनमें कुछ हमेशा एंटीजन की तलाश में रहते हैं। एंटीजन एक प्रकार का सब्सटेंस है जो किसी भी बैक्टीरिया, फंगस, वायरस, टॉक्सिन्स या फॉरेन बॉडी में पाया जाता है। इस एंटीजन के मिलते ही ये खास फैगोसाइट्स अलर्ट सिग्नल्स भेजना शुरू करते हैं और हमारा immune system तुरंत रिस्पॉन्स करता है। इस फर्स्ट सिग्नल के मिलते ही सभी फाइटर्स अपने अपने काम में जुट जाते हैं। फैगोसाइट्स में कुछ डिफेंडर्स, कुछ वुंड हीलर्स और कुछ स्पेशली बैक्टीरिया को मारने के लिए प्रोग्राम्ड होते हैं। तो वहीं कुछ फैगोसाइट्स पैथोजन ईटर भी होते हैं। ये हमारे डेड सेल्स को भी रिमूव करने का काम करते हैं।
वहीं लिम्फोसाइट के मेनली दो डिफरेंट टाइप्स होते हैं। बी लिम्फोसाइट्स जिसे बी सेल्स कहते हैं, जिनका काम है डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटीबॉडीज़ बनाना। एंटीबॉडीज़ एक प्रकार का खास लॉकिंग सिस्टम की तरह काम करता है, जो बैक्टीरिया, वायरस या किसी भी फॉरेन बॉडी के सरफेस से चिपक कर उन्हें न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे वो एक्ट ना कर पाएँ। दूसरा है टी लिम्फोसाइट, जिसे टी सेल्स कहते हैं। टी लिम्फोसाइट्स में कुछ हेल्पर टी सेल्स होते हैं, जिनका काम है कोऑर्डिनेट करना, एक मैसेंजर की तरह अलग-अलग फैगोसाइट्स और अदर टी सेल्स को कम्युनिकेट करना और उन्हें अट्रैक्ट करना। साथ ही ज़रूरत पड़ने पर बी सेल्स जो एंटीबॉडीज़ बनाने का काम करती हैं, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा एंटीबॉडीज़ बनाने में हेल्प करना। इसके साथ टी लिम्फोसाइट्स में कुछ किलर्स होते हैं जो खास तौर पर वायरसेस को मारने के लिए प्रोग्राम्ड होते हैं, और अगर किसी वायरस ने हमारे किसी सेल पर कब्जा कर लिया है तो उसकी स्कैनिंग कर ये पता कर लेते हैं और उन्हें डिस्ट्रॉय कर देते हैं। दोस्तों, ये टी लिम्फोसाइट्स हमारे immune system के लिए एक मेमोरी चिप की तरह भी काम करते हैं, जो डिफरेंट पैथोजन से हुए फाइट सीक्वेंस को और डेटास को अपने अंदर स्टोर कर लेते हैं, ताकि भविष्य में अगर कभी उन पर्टिकुलर बैक्टीरिया, वायरस या पैरासाइट से सामना हो जाए तो पिछली बार इस्तेमाल किए गए चेन ऑफ सीक्वेंस के बेसिस पर हमारा immune system तुरंत रिस्पॉन्स करे और इन्वेडर्स को संक्रमण फैलाने का कोई मौका ही ना मिले। दोस्तों, ये पूरा प्रोसेस ठीक किसी आर्मी के फुल प्रूफ बैटल प्लान की तरह है, जिस तरह फौज में कुछ पेट्रोल पार्टीज होती हैं जिनका काम किसी भी घुसपैठिए को देखते ही अलर्ट सिग्नल देना है, जिसके तुरंत बाद फ्रंट लाइनर गार्ड्स हरकत में आते हैं और डिफेंड करते हैं। इसके अलावे कुछ मशीन गन वाले और स्नाइपर्स होते हैं, तो कुछ टैंक वाले जो दुश्मन पर मैसिवली अटैक करते हैं, तो कुछ हेल्पर्स और कोऑर्डिनेटर्स भी होते हैं जो दूसरी दूसरी टीम से कम्युनिकेट कर रीइंफोर्समेंट लाने का काम करते हैं। साथ में कुछ क्लीनर्स होते हैं जो डेड बॉडीज़ को एलिमिनेट करते हैं। दोस्तों, ज़्यादातर वक्त जब हमारा immune system इन्वेडर्स से इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा होता है तो हमें पता तक नहीं चलता। ठीक कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड उन 80% एसिम्टोमेटिक केसेस की तरह, जहां लड़ाई शुरुआती लेवल पर ही जीती जा चुकी है। कभी-कभी हमें इसका एहसास होता है फीवर के रूप में, वो भी इसीलिए क्योंकि वायरस और बैक्टीरिया हाई टेम्परेचर को झेल नहीं पाते और टेम्परेचर की वजह से उनमें ब्रेकडाउन्स होने लगते हैं और डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं। फीवर कभी-कभी माइल्ड भी हो सकता है और हाई भी, depends on immune intels and response. दोस्तों, जिस प्रकार एक मजबूत आर्मी के होते हुए किसी भी देश पर कोई फॉरेन इन्वेडर्स कब्जा नहीं कर सकता, ठीक इसी प्रकार एक मजबूत immune system के होते हुए कोई भी बैक्टीरिया, वायरस या पैरासाइट हमारे शरीर में घुसकर कब्जा नहीं कर सकता, ना ही हमें बीमार कर सकता है और ना ही हमें मार सकता है।
बशर्ते हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर या कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। विडंबना ये है कि हमें ये तो बताया जा रहा है कि एक वायरस कितना खतरनाक और लीथल है, लेकिन ये नहीं बताया जा रहा कि उन वायरसेस, बैक्टीरिया या पैरासाइट्स के लिए हमारा immune system कितना लीथल है, जिसकी इंटेलिजेंसी लाजवाब है। हमें इसकी परवाह करनी ही चाहिए। दोस्तों, अगली वीडियो में हम जानेंगे किन कारणों से हमारी इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज्ड होती है या कमज़ोर होती है और कैसे हम अपने immune system को मजबूत बनाएं ताकि हम एक हेल्दी लाइफ को एंजॉय कर सकें। तब तक के लिए आप अपना बेहतर ख्याल रखें। धन्यवाद।